Oppenheimer की review. Oppenheimer सिलियन मर्फी द्वारा अटूट सच्चाई के साथ निभाया गया एक अम्बिशियस व्यक्ति के रूप में प्रस्तुत किया गया है, जो अपने घातक आविष्कार के लिए उतनी ही ऊंची कीमत चुकाता है जितनी बाद में परमाणु हथियार नियंत्रण के लिए एक वकील बनने के फैसले के लिए। क्रिस्टोफर नोलन ने परमाणु बम के जनक जे रॉबर्ट Oppenheimer की कहानी को बेहतरीन तरीके से बड़े पर्दे पर लाने के लिए हर संभव कोशिश की, जो अपने सामूहिक विनाश के हथियार से दुनिया में हुई तबाही और खतरों को देखने के लिए जीवित रहे। Oppenheimer चकाचौंध कर देने वाली एक मास्टरपीस फिल्म है। फिल्म को बनाने वाली सभी बारीकी बातों को ध्यान में रख के बनाया गया है। तीन घंटे की ये फिल्म एक आदमी, क्वांटम फैसिक और इतिहास के एक घटना के बारे में है, लेकिन यह एक असंभव एक्सपेरिमेंट और उसके भयानक परिणामों के बारे है, लेकिन ये एक शेक्सपियरियन डायरेक्शन की कहानी के रूप में सामने आता है। ये फिल्म बहुत साढ़ी रियल एक्सपेरिमेंट करके बनाई गई है। इसमें बिल्कुल भी इफेक्ट्स उसे नए किए गए हैं। नोलन एक मास्टरपीस बनाई है। इस फिल्म में हिरोशिमा और नागासाकी की दर्दनाक घटनाओं को बिना दिखाए बहुत खूबी से बताया गया है। फिल्म देखकर पीड़ित लोग रो पड़ेंगे। नोलन ने बहुत ही बेहतरीन फिल्म बनाई है। ऐसी फिल्म बहुत काम बनती है। Oppenheimer द्वारा अमेरिकी सेना को दिया गया परमाणु बम अमेरिका की सेना को वर्ल्ड वॉर को नए रोक पाता है, लेकिन यह एक सार्वजनिक लड़ाई भी शुरू करता है जिसे एक राष्ट्रीय नायक है। लेकिन यह एक सार्वजनिक लड़ाई भी शुरू करता है जिसे एक राष्ट्रीय नायक को अपनी प्रतिष्ठा की रक्षा के लिए लड़ना पड़ता है और साथ ही एक नैतिक संघर्ष भी होता है जो अपराध की पीड़ा से शुरू होता है। रेटिंग फाइव स्टार। मैं इस फिल्म को फाइव स्टार दूंगी क्योंकि ये इस साल की सब बड़ी फिल्म है और इससे बहुत उम्मीदें भी है। नोलन ने एक मास्टरपीस बनाई है। एपी कमेंट्स में बताइए आपको क्या लगता है। लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। लव आपसे अगले वीडियो में मिलेगी।